तो ये देखिए एकदम फुली फुली masala puri. जी हाँ गाइस, masala puri और सब्जी सबको बनाना आता है, लेकिन एक बार ये जो मेरा ट्रिक है ना, अगर आप एक ट्रिक ये अपना लिए ना तो सच बताऊँ कि आपको ये बहुत टेस्टी लगेगा और आपके बच्चे इसको लंच में बड़े चाव से खाएंगे। आप इसको लंच में, ब्रंच में, डिनर में, जब भी आपको टाइम मिले आप बनाइए इसको। ये बहुत टेस्टी बनता है, घर के ही सामानों से, ना ज़्यादा सामान की ज़रूरत होती है। तो चलिए आज इस रेसिपी को बहुत इजी टाइप में बनाती हूँ। तो सबसे पहले हम masala puri बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है कम से कम 200 ग्राम आटा, यानी कि ये एक कटोरी है। यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच मैंने धनिया पाउडर, और ये है जो है Cornflakes. जी हाँ गाइस, बहुत हेल्दी पूरी आपकी बनने वाली है। तो इसको हम ग्राइंडर में एक कटोरी Cornflakes को ग्राइंड कर लेंगे। इसका बढ़िया सा महीन सा आटा बना लेंगे और इसको हम आटे में मिला लेंगे। अगर सूजी से काम चला सकते हो तो सूजी ले लीजिए, या फिर Cornflakes, इससे आपका बहुत क्रिस्पी पूड़ी बनेगा। यहाँ पे हमने kasoori methi लिया है, थोड़ा सा क्रश करके डाल देंगे और थोड़ा सा हमने एक चम्मच अजवाइन लिया है, इसको भी हमने क्रश करके डाल दिया है। अब हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और इसमें हम डालेंगे बाइंडिंग के लिए तेल, कम से कम दो चम्मच रिफाइंड या फिर घी डाल दीजिए। अब इसको हम अच्छे से जो है मिक्स कर लेंगे ताकि बढ़िया से एक बाइंडिंग बन जाए। इससे क्या होगा ना, थोड़ा सा अगर आप घी और रिफाइंड डाल देंगे तो आपका मोयम बहुत अच्छे से पूरी बहुत क्रिस्पी बनेगी। अब हम यहाँ पे लेंगे आलू। आलू हमने तीन लिए हैं। आलू को कद्दूकस कर लेंगे इस तरह से, और इसको मैश मत करिएगा, इसको इस तरह से कद्दूकस कर लेना तो आटे में बहुत अच्छी सी बाइंडिंग बन जाएगी। तो यहाँ पे देखिए हमने तीन बड़े आलू का इस्तेमाल किया है, इसको हम कद्दूकस कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने कद्दूकस कर लिया है तीन आलू को। इससे आपकी पूरी बहुत क्रिस्पी बनेगी। अब इसको हम पहले जो आलू हमने मिलाया था इसको हम आलू के जो है इसको हम गूँथ लेंगे। पहले इसको अच्छे से आटे और आलू को हम मिला लेंगे, फिर उसके बाद हम पानी डाल के थोड़ा-थोड़ा गूँथेंगे। तो देखिए पानी बहुत थोड़ा-थोड़ा डालना है क्योंकि हमें बहुत सख्त डो लगाना है। जितना टाइट आपका डो रहेगा उतनी बढ़िया आपकी फुली फुली पूड़ी बनेगी। तो देखिए मैंने गूँथ लिया है। अब इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करा देते हैं। इसको हम किसी बर्तन से ढक देते हैं जब तक हम सब्जी बना लेते हैं। तो यहाँ हमने चढ़ाया कढ़ाई। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा एक चम्मच Refined oil, या फिर आप घी ले सकते हो या फिर सरसों का तेल। यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे और एक चम्मच जीरा डालेंगे और डालेंगे यहाँ पे दो से हरी मिर्च, कम से कम इसको बीच से कट करके।
और इसके बाद इसमें हम डालेंगे टमाटर। टमाटर हमने एक बड़ा साइज़ लिया है, इसको छोटे पीसेस में कट कर लिया है और बस इसको हम टमाटर को डाल देंगे। ये बिना लहसुन प्याज की आलू वाली सब्जी है, जैसे भंडारे में बनती है। यहाँ पे हमने एक चम्मच नमक डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे आमचूर पाउडर। बस इसको हमें टमाटर को गला लेना है। तो नमक आप डाल देंगे ना तो टमाटर बहुत अच्छे से गल जाता है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालेंगे, आधा कप। आधा कप पानी डाल के इसको ढक्कन से ढक के दो से तीन मिनट तक मसाले को पका लेंगे। मसाला तो ज़्यादा है नहीं, टमाटर को ही पकाना है। तो ये देखिए टमाटर बहुत अच्छे से गल चुका है और बहुत अच्छे से खुशबू आ रही है। इसमें हमने मसाले का बिल्कुल भी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया है और बस थोड़ा मसाला हमने डाला है। अब हम डाल देंगे तीन से चार बड़े आलू। आलू को मैंने बॉयल करके इसको हमने तोड़ लिया था। तोड़ के उसके बाद इसको हम कढ़ाई में डाल दिए हैं। अब इसको हम जो है थोड़ा सा एक मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद डाल देंगे पानी। तो पानी आप बहुत कम डालना क्योंकि ये तीखी सब्ज़ी अच्छी लगती है, ज़्यादा पतली सब्ज़ी नहीं अच्छी लगती है। और इसके बाद लास्ट में इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी kasoori Methi. और बस इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच भुना धनिया और जीरा का पाउडर। और इसके बाद इसमें आधा चम्मच हम डालेंगे चाट मसाला। तो बस ये हमारे जो है सब्जी जो मसाला है हमने एकदम अलग तरीके से गरम मसाला का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है क्योंकि फिर ये सब्जी वाला टेस्ट आएगा, एकदम भंडारे जैसी सब्जी आपकी बनके रेडी। तो ये देखिए गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर दिया और सब्जी की थिकनेस देखिए इस तरह से रहना चाहिए पूड़ी के साथ खाने के लिए। आप इसको पराठे से पूड़ी से खाएंगे बहुत टेस्टी लगेगा। तो ये हमारी सब्जी बन चुकी है। चलिए अब हम डो देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए डो हमने बहुत सख्त जो है गूँथा था, अब ये मुलायम हो चुका है। अब इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। जैसे आप पूड़ी बनाते हो ना, पूड़ी से थोड़ा सा इसको मोटा रखना है। थोड़ी सी ये मोटी रहती है तो बहुत क्रिस्पी और बढ़िया टेस्टी पूड़ी बनती है। तो ये हमारा masala puri का जो लोई है ये हमने तैयार कर लिया है। चलिए अब इसको बेल लेते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल लगा के इसको हम बेल लेंगे। इस तरह से गोल गोल आकार में बेल लीजिए इसको। तो ये देखिए ना बहुत मोटी और ना बहुत पतली, इस तरह से हम सारी जो है पूड़ियाँ बेल लेंगे। तो ये देखिए हमारा पूड़ी तैयार है। अब चलिए इसको तलते हैं।
तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में तेल रख दिया है, गरम हो चुका है। थोड़े से हमने आटा डाल के चेक कर लिया है, तेल अच्छे से खौल गया है। अब हम उसमें डालेंगे पूड़ियाँ। पूड़ी को एकदम हल्के स्पैचुला से इसको धीरे धीरे ऐसे, इसको बस ऐसे ऐसे करते रहिए, तेल ऊपर डालते रहिए तो आपकी पूड़ी बहुत मस्त फूलती है। तो ये देखिए हमारी कुरकुरी एंड क्रिस्पी पूड़ी फ्राई हो रही है। और देखिए एक एक पूड़ी हमने जो है फुलाया है, देखिए, और बहुत कुरकुरी क्रिस्पी पूड़ी है। इसको आप वैसे भी खा सकते हो, जब भी आपको बच्चों को लंच देना है ना तो आप इस तरह से ज़रूर बनाइए, बिना ये सब्जी के बच्चे बड़े चाव से खा लेंगे। तो ये देखिए हमारी पूड़ी बनके तैयार हो गई है, masala puri, और इसके साथ हमने बनाया है फलाहारी सब्जी। तो ये आसान सा रेसिपी जो आपके घर में है, आप बड़े आसानी से बना सकते हो और इंजॉय कर सकते हो फैमिली के साथ। तो देखिए कितनी बढ़िया बढ़िया क्रिस्पी पूड़ी हमारी बनके मसाला रेडी हो गई है। तो आप इसको एंजॉय करिए और जब भी आपका दिल करे, मन करे, तब भी आप इसको बना के खाइए, आपको बहुत पसंद आएगा। उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। एक लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपकी पूड़ी फूली बनी है कि नहीं। Bye bye.